जय हिंद एवरीवन। आज इस वीडियो पे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अब बिल्कुल लास्ट वीक का समय बचा है एग्जाम के लिए, बस कुछ ही दिनों के अंदर एग्जाम होने वाला है, 16 जून को पेपर है। तो उसके रिगार्डिंग में कुछ चीज़ें जो आपको अभी करनी चाहिए इस मोमेंट पे, जो आपका सिलेक्शन बिल्कुल इंश्योर करा सकती हैं, थोड़ा मैं उन चीज़ों पे बात करूंगा। देखो, मैं काफ़ी चीज़ें ऐसी देखता हूँ यूट्यूब में, मैं किसी पर कमेंट नहीं कर रहा हूँ, बट एक चीज़ थी जिस पर मेरे को डिस्कशन करना था मेनली, कि बहुत सारे एस्पिरेंट्स खास करके जो नए हैं, ये जो लास्ट मोमेंट होता है ना, लास्ट फेज होता है एग्जाम का, यहाँ पर आपको किन चीज़ों पे ध्यान देना होता है। एक अपनी एनालिटिकल अप्रोच खुद से डेवलप करने पे, नॉलेज जो भी आपने किया है उसको समअप करने पे, और सेल्फ स्टडी का ये खास करके समय होता है। बट मैं देखता हूँ एक बहुत बड़ी मेजोरिटी अपना फोकस रखिए यूट्यूब पे, वीडियोस देखने पे, इस सब पे। आपकी मर्जी है, वो तो आप कर सकते हो। जो एक्चुअली में पेपर निकाल रहा है, जो कर रहा है, वो आखिरी का समय खुद के साथ बिताता है, यूट्यूब वगैरह से बहुत दूर रहता है। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैं एक गाइड करना चाहता हूँ कि जो भी लोग मेरे वीडियोस देख रहे हैं, जो भी मेरे स्टूडेंट्स हैं, जो नए लोग मेरे से जुड़ रहे हैं और जिन लोगों ने मेरे से ऑफलाइन भी पढ़ा है, सभी को लेकर के मैं एक बात कहूँगा जो भी एग्जाम देने वाले हैं कि लास्ट इस वीक पे आपको क्या करना है, क्या मैं करता हूँ, बस उन चीज़ों पे कुछ डिस्कशन कर रहा हूँ, तो इसको ध्यान से सुनो और इम्प्लीमेंट करना जो भी आपको हेल्पफुल लगे। तो देखो यार, ये जो लास्ट वीक का समय है ना हमारा, इस पे तीन चीज़ों पे हमें ध्यान देना होता है। पहला होता है नॉलेज, हमारी एग्जाम में एलिमिनेशन टेक्निक्स, एनालिटिकल अप्रोच को कितना यूज करना है कितना नहीं, और सेल्फ स्टडी। अब देखो, नॉलेज मतलब क्या, स्टैटिक पार्ट और Current affairs पार्ट। तो इसका राइट बैलेंस तो आपने जैसी भी तैयारी की है आप उसको उस अकॉर्डिंग रखो कि आपको सीए कितना पढ़ना है और स्टैटिक पार्ट कितना पढ़ना है, उस पर मैं कुछ नहीं कहूंगा, वो तो आपकी खुद की पर्सनल चीज़ है। लेकिन हाँ, एनालिटिकल अप्रोच को लेकर के मैं कुछ चीज़ें सजेस्ट करना चाहूँगा कि जैसे 2022 के समय जिन लोगों ने भी पेपर दिया था और देखा था, तो एक बहुत बड़े लेवल पे क्या चल रहा था यूट्यूब पे कि बस eliminationtechnique लगाओ, डेढ़ सौ दो सौ नंबर ऐसे ही आ जाएंगे बिना मेहनत किए, कॉमन सेंस से। जितने लोग ये देख कर गए वीडियोस, 2023 का पेपर बाउंसर आया और सबको आउट कर गया। ठीक है, क्यों कर गया था, क्यों हो गए थे? क्योंकि पूरा फोकस किस पर रख दिया था, eliminationtechnique पे। लास्ट टाइम भी मैंने बोला था मेरा वीडियोस देखना जाकर के, जो मैंने प्री से पहले बनाए थे 23 के, अभी सेम चीज बोल रहा हूँ, eliminationtechnique do work, लेकिन eliminationtechnique के दम पे पेपर नहीं निकलता है। तो वो रिपीट मत करना मिस्टेक कि वीडियोस देख के बहुत कॉन्फिडेंट होके चले गए और पेपर में खत्म हो गया काम। अनसर्टेनिटी के लिए रेडी रहना, हो सकता है फिर से कोई नया पैटर्न पॉसिबली आ जाए, हो सकता है पेपर का बिल्कुल नया पैटर्न से पूछ ले। तो यहां हमें क्या ध्यान देना है एग्जाम में कि eliminationtechnique जहां हमें लग रहा है कि सिंपली अप्लाई हो रही है, होगी ही कुछ क्वेश्चंस में, तो डेफिनेटली 10 15 20 क्वेश्चंस तो ऐसे होते हैं जहां पर वो डायरेक्ट लगती है।
वो लगाना है, नॉलेज से अपना क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो देखो यार, कट ऑफ के ट्रेंड के हिसाब से बोले ना 75 टू 80 जनरल का जो कट ऑफ है, हम यही लेकर चलते हैं कि 75 कट ऑफ गया था तो हमें उसके ऊपर नंबर लाने हैं। यानी कि अगर हम 100% एक्यूरेसी के साथ 40 क्वेश्चंस करेक्ट करते हैं तो हमारे 80 मार्क्स आ रहे हैं, कट ऑफ क्लियर। अब ऐसा तो होगा नहीं कि आपको 40 के 40 बिल्कुल एक्यूरेट क्वेश्चन मिल जाए, खासकर अब एक दो सालों के पेपर से तो ये होना बंद हो चुका है। तो यहाँ हमारी strategy क्या होगी कि आप अपनी जो भी टेस्ट सीरीज लगा करके, जो भी पीवाईक्यू analysis करके आपने अपनी एक्यूरेसी समझी है कि मान लेते हैं आप 50 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं, आपके एक्यूरेसी है कि 4-5 ही गलत होंगे, बाकी सारे सही होंगे, तो आपके लिए ये ठीक है। कुछ लोगों का 60 क्वेश्चन है, कुछ का 70, कुछ का 80, कुछ का 90 और कुछ का 100। तो इस तरीके से जो भी आपकी strategy है, जो भी आपने प्रैक्टिस किया है टेस्ट सीरीज लगा के, हर चीज लगा के, एग्जाम में उसमें स्टिक करना। एग्जाम में कुछ भी नया ट्राई मत करना। अगर आपने एग्जाम में कुछ नया एक्सपेरिमेंट किया ना, जो भी एक्सपेरिमेंट है वो घर में करने थे और उसका समय, समय जा चुका है, अब एक्सपेरिमेंट का समय नहीं है। जो भी आपने ट्राई किया है और सीखा है और टेस्टेड मेथड है आपकी, उससे बाहर मत जाना और माइंड में ये लेकर चलना कि हो सकता है पैटर्न फिर से बदल जाए। तो बस इस चीज पे ध्यान रखना। तो एनालिटिकल अप्रोच में बस यही है आपके लिए कि एलिमिनेशन कहाँ लगाना है और कहाँ बिल्कुल नहीं लगाना, उसका साउंड बैलेंस रखना, तभी पेपर निकलेगा। ये चीज बिल्कुल ध्यान से रख के जाना। इसके बाद आते हैं सेल्फ स्टडी में। फोमो होता है सबको, फियर ऑफ मिसिंग आउट, कि यार ये लोग सब टेस्ट लगा रहे हैं, ये ऐसा कर रहे हैं, ये वीडियो देख रहे हैं इस पर्टिकुलर पर्सन के दस हजार लोग, पचास हजार लोग, हम नहीं देख रहे हैं, क्या हमें देखना चाहिए? बिल्कुल नहीं। मेरे वीडियोस के लिए भी मैं नहीं कहता कि देखो। What I am trying to teach here या एक्सप्लेन here is that ये जो लास्ट मोमेंट्स हैं ये आपका समय है आपके रिसोर्सेज को फाइनली सम अप करने का, पूरे दिन बैठ के, और किसी पे डिपेंड होने का समय नहीं है। कोई prelims नहीं निकलवा सकता, ये मैं बैट कर रहा हूँ। दूसरा, यूट्यूब वीडियोस में ये मोस्ट एक्सपेक्टेड वीडियोस और हाई क्वालिटी लेक्चर्स, इस सब पे मत पढ़ो। जो भी पढ़ना था वो आप पढ़ चुके हो। लक्ष्मीकांत है, उसका बेसिक रिवीजन करो। शंकर ias की एनवायरनमेंट पढ़ते हो, वो स्टैटिक को ध्यान से करो, स्पेक्ट्रम पढ़ो। ये जो लास्ट मोमेंट है यहाँ पर सम अप करो। लुक फॉर दोज थिंग्स कि कौन सा पार्ट आपको अभी भी अच्छे से याद नहीं है। सपोज करते एग्जाम्पल लेते हैं कि 1857 के रिवोल्ट के टाइम का डेटा वगैरह याद नहीं है अच्छे से, तो इसको रिवाइज कर लो, ठीक है। इसके बाद याद नहीं है कि इस न्यूज़पेपर के एडिटर कौन है, फाउंडर कौन है, वाइसरॉय याद नहीं है, ठीक है। तो इन चीज़ों को कि देखो कहाँ पर वीकनेस है, कौन सा पार्ट याद नहीं है, क्रिप्स मिशन याद नहीं आ रहा, ओके। तो इन चीज़ों पे ध्यान दो, इनको रिवाइज करो फाइनली कि यहाँ गलतियां हो रही हैं। ये लास्ट मोमेंट में करना है। पीवाईक्यूज को बहुत ध्यान से देखो, एटलीस्ट लास्ट 2-3 ईयर्स की पीवाईक्यूज को तो बहुत ध्यान से देखो, और स्टैंडर्ड सोर्सेज को बस पढ़ो। कोई यूट्यूब नहीं, कोई वीडियो नहीं, कोई लेक्चर नहीं, कोई टीचर की जरूरत नहीं है। इस लास्ट मोमेंट पे वो सोर्सेज पढ़ने हैं जो आप 4 महीने से पढ़ते आ रहे हो पिछले, जो आपके नोट्स हैं, जो आपका पर्सनल है, उसके बाहर मत भटको।
कुछ हेल्प नहीं करने वाला, ठीक है। ये मैं एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ क्योंकि मैं खुद ऐसे क्लियर करता हूँ, 23 भी ऐसे ही क्लियर किया था मैंने। सो इन चीज़ों को लेकर के मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, बस ये मेन चीज़ है। इसके बाद मैं आता हूँ csat पे। csat को लेकर एक चीज़ ध्यान रखना, पेपर और डायनेमिक आने वाला है, 23 से बहुत टफ पेपर आएगा 24 में, इसका कोई डाउट नहीं है। क्योंकि 2019 से अगर डेटा देखोगे तो 19, 20, 21, 22 में हर साल टफनेस बहुत अलग लेवल पे बढ़ी है। 20 से बहुत टफ 21 था, 21 से बहुत टफ था 22, 22 से तो बहुत ही ज़्यादा टफ था 23। So the process goes on, नहीं रुकने वाला। टफ होगा 2023 से, तो जो भी आपने पढ़ा है उसको लेकर कॉन्फिडेंट रहना। मेरे जो भी इस वीडियो के पहले के जितने वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस csat को लेकर के ही हैं, एक बार जाकर उनको गो थ्रू कर लो। 150 से 200 मिनट्स के हैं, सारे मैथ्स के क्वेश्चन कराए हैं। अगर आपको ज़रूरत लगती है तो जाकर देखो, और अगर आपने अपनी मैथ्स के अकॉर्डिंगली सोर्सेज से कर लिया है तो फिर इनफ है। जो लोग मेरे वो वीडियोस भी देख चुके हैं पास्ट में, वो एक बार अगर चाहें तो क्रिस्प रिवीजन के लिए देख सकते हैं मैथ्स के क्वेश्चंस पर। ज़्यादा टाइम मत देना, बस एक बार गो थ्रू करना, और अगर तुम्हारी तैयारी अच्छी हो चुकी है तो वो भी मत करना, जो भी तुमने अपना तैयार किया है बस उसको देखो। लास्ट का समय सिर्फ इन्हीं चीज़ों को देने का है, इसके बाहर कुछ भी करने का नहीं है, तो इसके बाहर मत फंसना। बस यही चीज़ें हैं आज इस वीडियो पे मैं कहना चाहता था। I hope चीज़ें आपको समझ आई होंगी, और ज़्यादा कुछ मैं इस पर नहीं करूँगा, ज़्यादा कंफ्यूज भी नहीं करूँगा कि क्या करना है क्या नहीं। अपने आप पे कॉन्फिडेंस रखना, कामनेस रखना, और ये जो लास्ट डेज बचे हैं इन पे अपनी तैयारी एक ऑप्टिमम लेवल पे रखना। मिसगाइड मत होना किसी से, और ये तो बिल्कुल मत सोचना कि किसी पर्सन के वीडियो देख के किसी strategy से कोई पेपर निकलवा देगा, बिल्कुल नहीं। चाहे आप हो, चाहे मैं हूँ, चाहे कोई भी है, हर कोई हमेशा अनसर्टेन रहता है। बहुत सारे ऐसे लोगों का 2023 में पेपर रुका है जिन्होंने 2022 का एग्जाम निकाल के इंटरव्यू तक गए थे, 23 का प्री भी क्लियर नहीं कर पाए। ऐसे 50 टू 60 लोगों को मैं जानता हूँ, तभी बोल रहा हूँ, इवन मेरे को खुद का नहीं पता। I have prepared, you also have prepared, but हम कह कुछ नहीं सकते कि एग्जाम के दिन क्या होता है। कुछ ऐसी गलती एग्जाम में हो जाए ना, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आपने साल भर क्या किया। समझना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूँ। साल भर हमने क्या किया वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इंपॉर्टेंट ये है कि हमने उन 2 आवर्स में क्या किया जब हम एग्जाम दे रहे हैं, वो मैटर करता है। तो वहाँ पर बिल्कुल भी गलती मत करना, और अपना सारा फोकस ये लगाओ कि उस 2 आवर्स में आप कैसे काम करने वाले हो, मेंटली कामनेस कैसे रखोगे, पैनिक नहीं करना है, क्या करना है, इस पर काम करो बस, और थोड़ा मिसगाइडेंस से बचो। बस आज की वीडियो के लिए इतना ही, किसी के लिए कोई हेट नहीं है, कुछ नहीं है, बस एक रिमाइंडर एक सीनियर की से जूनियर के लिए, लाइक that. सो बस आज के वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Best of luck for everyone. जय हिंद, जय भारत।